भारत में भक्ति सिद्धान्त का आरंभु इशा के तीन हजार वर्ष पूरु यानि आज से लगभग पांच हजार वर्ष पूरु हुआ चाहे उसका श्रे नारद भक्ति सूत्र को दिया जाए या दक्षण के आलवार भक्तों को बहराल हिंदी कविता में भी या सिद्धान्त पिछले लगभग देड़ हजार वर्षों से परचलित है इसका आरंभ आदिकाल में ही हुआ पर विशेश रूप से पूरा पल्लवन और पूरा विकास मध्यकाल में जिसको भरतिकाल भी कहा जाता है में दिखाई देता है इस कावि की अपनी कुछ महतपूर्ण विशेश्टाएं हैं सबसे प्रथम उलेखनी विशेश्टा है कि यह सरवहारा का कावि है यहे ज्यादातर उन रचनाकारों द्वारा रचा गया है जो तथाकथित अंतेज वर्ग के थे अंसूचित वर्ग के थे चाहे रैदास हों या कबीर हों या धन्ना हों या सेन हों कोई जुलाहा है कोई धुनिया है और श्रमजीवी वर्ग कामकर समाज से जुड़ा हुआ ह इन्हों ने मानुस भाव से प्रिरित होकर इसका विकी रचना की आप देखें कि इन कभीयों में अधिकतर कभी नकेवल समाज से वहिस्कृत बलकि विकलांग आर्थिक दिरस्टे कमजोर वर्ग के और साथ ही समाज द्वारा बहुत कुछ तिरस्कृत रहे हैं इन में जायस जो जुलाहे का काम करते थे इन में सूर्दास जो विकलांग थे जर्मांध थे इन में तुलसिदास जो भिक्षुकृत में पैदा हुए थे इन में जायसी जो एक आँख और एक कान से बंचित थे अकेली एक मीरा बाई हैं जो राजन ने परिवार से जुड़ी हुई थी लेकिन गाद से अलग थी और मौत की छाया में जी रही थी तो सही अर्थों में ये संतों का और सरवहारा लोगों का कावे हैं दूसरी विशेस्ता ये है कि ये पूरा कावे वस्ताह जन कावे रहा है और राजाशे से बहुत दोर रहा है तुलसी जीवन भर भटकते रहे है एक एक दाने के लिए महताज रहे हैं लेकिन समाधरित हो जाने के बाद जब जहांगीर का निमंतर्ण उनको मिला कि तो हमारे मनसबदार हो जाओ तो उन्होंने दो टूक उतर दिया के हम चाकर रखो भी लिके लिखो पढ़ो दर्वार तुलसी अब का हुईंगे नरको मनसबदार इसी तरह से कुमंधास जो अश्टचाप के प्रसिद्द के भी वाने जाते हैं उनको अगबर ने अपने दर्वार में बुलाया और उनसे एक पद सुनने का आगरह किया तो पद तो उन्होंने गाया लेकिन उसके साथ साथ ये भी आगरह किया कि भविशे में मुझे की विद्यापत की रहीम की ये राज जनिवर्ग से जुड़े भी रहे लेकिन साथ साथ सोतंतर भी थे तुलसी दास उस कभी को प्राकर्द कभी कहा करते थे जो कहीं प्राकर्द जन या साधारन मनुश्य की परसस्ति में कावे रिचना करता है कुल मिलाकर एक बहुत गहरे उदात तबूली से जुड़े हुए तीसरी विशेस्ता आप आएंगे कि ये समनुए का कावे है इन्हों ने शयो परमपरा और वेश्नो परमपरा जिनका पहले बड़ा विवाद चल रहा था उसका समनुए किया लोक और वेद का समनुए किया निर्गुन और सगुन का समन किया ऐसे ही चोथी विशेस्ता आप आएंगे कि ये कावे एक प्रकार से सर्वसंकलन का कावे है गोसवामी जी का तो उद्गोश ही था लाना पुरान निगम आगम सम्मतम्यत जो कुछ पुरानों में कहा गया है निगमों में आगमों में कहा गया है उस सबका निचोड उस चिंतन भी है, मानोमूल भी है, यानि जीवन जगत से काम आने वाले उसके लिए उपयोगी जितने विशे हैं, सबका सवाहार इस कावे में पड़ापत होता है, पांचवी विशेस्ता और सरवोपर विशेस्ता ये है कि ये कावे लोकमंगल का कावे, गोस्वामी जी का तो इ है, गंगा की तरह सबका हित करती है, सबका उधार करती हुई चलती है, तो ये है लोकमंगल का भाव, यानि साहित सभासुधार की भूमिका कैसे निवा सकता है, मानुश भाव का संचार कैसे कर सकता है, सही प्रबोध कैसे दे सकता है, इसका उधार बन जाता है, और पांच का दूसरे केपरती सर्वसाधारन केपरती हर नागरी केपरती एक विशेश प्रकार का आसकती भाव एक विशेश प्रकार का प्रेम व्योहार एक विशेश प्रकार का नाता रिस्ता यह इस कावी का बहुत बड़ा संतोश इसका बहुत बड़ा संदेश है जायसि अपने काव की परिभाशा करते हुए या उसका परिचे देते हुए कहते है कि मानुस प्रेम भयोब ड़कूंति ये मानु स्प्रेम सांसारिक प्रेम का भाओ भी गरे कुन्ति मैंने स्वर्गिक हो जाता है यह एक एक अद ticking आंद का संचार करता है इस प्रेम में ऐसा प्रगाढ अतत्त है और कबीर की वो पर्णतित तो बहुत ही प्रसिद्ध है पोथ ही परिजग मुआ पंडित भवान उकोए धाई आखर प्रेम का पढ़ेश पंडित होए यह प्रेम के जो धाई आखर है यही जीवन के सबसे बड़ी उपलब दिये यही स इन सब ने प्रेम तत्त को सरवाधिक महतु दिया है वो प्रेम के वल भवतिक प्रेम नहीं है वो आध्यात्मिक प्रेम है वो इश्वर भर्ति है दरसल रती दोनों का स्थाई भाव है चाहे वो शंगार हो और चाहे वो भर्ति हो तो इस प्रकार प्रगार राग चेत्रा य भक्ति कावे में चार प्रकायर के सम्मंद बताए गए हैं एक दामपत्य भक्ति दूसरे सक्ख्य भक्ति तीसरे वातसले भक्ति चौथे दास्य भक्ति दामपत्य भक्ति में पत्री का जो आदर्श प्रेम हो सकता है उसके पत्री जो निस्ठा होनी चाहिए परस पर जो विश नीवरत है यहे परुस पर विश्वास पर ही ठिका हुआ इनके जितने कथा काव्य हैं चाहे राम जृरीदवानस को देखें चाहे पदमावत को देखें राम जृरीदवानस में सीता सतीत्यु की पřतीक है राम आदरश-पुरुश के प्रतीक हैं दोनों की निस्ठा अपने अपनी जगे पर सराह नहीं है और यही सिती पदमावत में दिखाई देती है वहाँ इस दामपत प्रेम के पीछे ही रतन सेन ये पदमावती और दूसरी तरफ हो उसकी अन्यान निरानियां जो जवहर का बृतले लेती हैं वो इसी भाव का प्रमान प्रसूत करती है दूसरे भ्रातत तो या भायप भगती इस काविका बहुत बड़ा संदेश है राम के भाई भरत लक्षमन ये भ्रातत तो भगती के नमूने हैं यह पांचवी प्रकार की भगती है जिसको इस युग मेयो विशेसूप से गोस्वामी तुलसिदास ने रामचरी दमानस के मा हों चाहे अर्जुन हों और इसी तरह से वातसल भगती के छेतर में काउसलिया को और ये शोदा को उसका उधार माना जाता है मेरा ख्यार है और विद्वानों के अमत है कि विश्व साहित में काउसलिया और ये शोदा जैसी माताई चेतरित नहीं हुई है यह जिस तरह का ए है दास की सबसे बड़ी कामना यही रहती है कि हमारा जीवन सर्वसो आराध्ध के प्रतियर्पित हो जाए राम सो बड़ो है कौन मौ सो कौन छोटो राम सो खरो है कौन मौ सो कौन खोटो यह जो शरनागति का भाव है यह जो अनुने विने है और अपने आलंबन के प्रति परातपर ब्रम के प्रति संपून समर्पन का या आत्म विसरजन का भाव है वो इस कावे की बहुत बड़ी विशेशता है इसमें परिवार के लोग भी है साथ ही वैरागी भी है इसमार्द भी है इसमें मरियादा पुर्षोतम भी हैं और लीला पुर्षोतम भी हैं राम मरियादा पुर्षोतम के प्रतीक हैं कृष्ण में लीला पुर्षोतम के प्रतीक हैं और इस तरह से ये कावे लोग जीवन की जो एक मरियादित व्यवस्था है उसके आदर्श बनकर चलते हैं जिसको आग गौस्वामी जी ने शुतिसम्मत हरी भर्वख्ति पत्व का नाम दिया है तो यह है शुतिसम्मत हरी भर्वक्ति का काव्य है हिंदी भक्त कावे कि इए कुछ हो महात जबोण प्रवितियां हैं इन इस सरवपर उन लेखनए प्रविति ते कि कि यह काव लो इन लोग संसक्रित का चैस्षा ऑब्रि इंकि दुनिया बनवासीओं का जीवन आदिवासी ngoo का जीवण यह है नागर संस्क्रित कब बर्नन किया लेकिन वो राजाराम नहीं है, वो आराणेक राम है, बनवासी राम है, और सूर्दास के कश्र तो गोपालास तक है, कुल विलाकर गाएं चराने वाले, गाओं बे रहने वाले, गोचारण करने वाले इसमें मूल रूप से दो तीन छेत्रों को विशेष रूप से उभारा गया है एक अवध की लोग संस्कृती दूसरे बरज की लोग संस्कृती तीसरे बुंदेलखंट की लोग संस्कृती राजस्थान का भी जन जीवन आया है मीरा के कावि में और दूसरे भी बहुत सारे कवी हैं मिथला का भी लोग जीवन आया है विद्यापती की माध्यम से विद्यापती कहते हैं कि जो अपनी स्थानी गाउं की बोली है जिसको उन्होंने देसिल बैना कहा है देसिल बैना सब मिथला और बुन्देल खंडु यहां की जो आभीर लोग संस्कृति है उनका जो खान पान है उनका जो पहनावा है उनके जो परवोत्सों हैं उनके जो सामाजिक संस्कार हैं वने समक्र सामाजिक जीवन संस्कृतिक जीवन यह इस कावी की एक बहुत बड़ी देन है इसकी उसकी गणना की जानी चाहिए एक प्रवित्ति और आप देखें वो है कि यह काव्दे मूल लूप से जाति धर्म ने रिपेक्षता का उप्रतीक है भर्ति में जो आंदोलन चला रामानंद ने उनके पहले आचारे रामानुज ने और साथी साथ रागवधास ने एक आंद एक प्रकार का जगनास कल्ट था जैसे जगनास जी के मंदिर में ये व्यवस्ता है कि वहाँ परोसा जाने वाला भात अगर कोई उसे खाने पीने में परहेज करता है तो वो कुछ ट्रोग हो जाता इस प्रकार की एक भामना विक्सित की गई कि कि किसी प्रकार का कोई उंच का भेदभाव, नभाशा का भेदभाव, आज हम जिस बिखटन की प्रक्रिया से गुजर रहे हैं, जिस भेदभाव से पिलित हैं, उसके लिए कावे बहुत बड़ा आदर्श है, यहां पर कुछ ऐसे महत्पूर्ण कभियों के संदेश प्राप्त हुए है, जिसे सूर्दा से एक पद में कहते हैं, कि भगति में कहां जनेवू जाती, जनेवू का यग्योपवित मने दुजत्तो का जो दर्प है, वो भगति में नहीं चल सकता है, वहां जाती नहीं होती, वहां पाती नहीं होती, और सब आराधक आराध दोनों समान भूमिगा में रहते हैं, सूर्द रिहारे, जीते श्रेदामा करशन हार जाते हैं, खेलते-खेलते, श्रेदामा जीत जाते हैं और उसका कहीं कोई अन्हथा भावन पर नहीं आता, इस प्रकार का संदेश इस काभिक माधिम से दिया गया है. उसका परिणाम यह है कि बहुत सारे कभी जो अंतेजवर्ग के थे वे प्रकाश में आये उनको महा तो मिला उदाहरन के लिए अश्टचाप के कवियों में करशनदास अधिकारी जो तथाकथित हरिजन वर्ग के थे वे मंदिर के अधिकारी बनाए गए थे नाभादास ने भक्तमाल लिखा जिसमें उस समय के भक्तों का सारा पर्जे दिया गया है वे सबसे प्रधान लिक्ति बाने गए ऐसे ही मुस्लिम कवियों का जदा जदा समावेश इस काब में दिखाई देता है चाहे रहीम हों, चाहे खुसरों हों, चाहे जायसी हों, या रस्खान, या मुला दाबूद, जिदने सूफी कवी हैं, ये सब उस अल्पसंख्यक वर्ग से आये हुए हैं, अधिकाधिक इन कवीयों का सवावेश, राम कवे परंपरा में, कृष्ण कवे परंपरा में, नीत के रूप में, नी बिभिन विधाओं में, बिभिन शाहिलियों में, इन सब ने रचना की, और कुमें लाकर भक्ति का संदेश दिया, ऐसे ही ये आप वो अनुभव करेंगे, एक महतुपूर्ण उलेखनी प्रविती है, कि ये है वस्तोता जनजन का कावे है, यो कभी अपने को बुद्धी जीवी मानता है, कलाकार मानता है, विसिस्ट मानता है, रचना कारवर का अपना अलग दर्जा होता है, लेकिन इस यूग में, जो किसान है, जो मजदूर है, जो कामगर है, जो शिल्पी है, वो कावे रचना कर रहा है, और दिंचन्या में भक्ति काव तो है उतना ही महत लबेद का है अव बड़े दावे के साथ कहते हैं तुम कहते हैं कागद की लेखी मैं कहता है आखिन की देखी जो आखिन देखी सकते हैं वो कब महत पूर नहीं है यह जनकावी का सबसे बड़ा लक्षण है इसी तरह से तुलसी दास ने जहां शास्त्र राम चरीद मानस में बहुत उच्च कोटी का दर्शन है, बहुत उच्च कोटी का चिंतन है, पर उसी के साथ-साथ लोग कावे भी है, राम लला नहेचु उनका एक ऐसा कावे है, नहेचु महावर लगाने के एक विशेश तरस्म होती है, मांगली कायोजनों पर लगाया जात है, अब उसमें लोग गीत गया जाता है, तो उन्होंने इस्तरियों के उपियों के लिए, वे राम कथा कहें तो उसमें राम को याद करें और उनके प्रतिभक्ति भाव पर गट करें, राम लला नहेचु की रचना की, इसी तरह हजानकी मंगल, पारवती मंगल, ये मंगल क कावे विवाह के वजर पर गया जाता है, रुकमिनी मंगल, इन तरह के तमाम ऐसे मंगल कावियों की रचना भी इस युग में भक्ति कावे धारा के अंतरगत दिखाई देती है, इसी तरह है, जन जीवन का चित्रन, इन कवियों ने किया, जैसी ने बारह मासा लिखा, ऐसे ही बारह मासा गवर्नन इस फुट रूप से सूरदास में भी मिलता है, तुलसिदास में भी प्रकृत चित्रन भरा पड़ा है, जिसमें बारहों महिने की गत्वी धी गई, उससे प्रकृत और पर्यावरन का परिशे मिलता है, और साथ ही लोग जीवन की विभिन जांकियां प्राप्त होती है, अब जैसी ये भूल जाते हैं कि वे राजा की कथा कहे रहे हैं, रतन सेंट चितोड का राजा है, वो हो प्रवास पेहर, और उसकी रानी नागमती अकेली रहे रही है, वरशारी तो आई हुई है, तो नागमती कहती है कि मेरा प्रिय तो पर्देश में ह अब उसके अभाव में पिय बिन चाजन देही, घर में चपर कौन लगाएगा, ये भूल जाते हैं कि राजा कि यहां चपर नहीं होता है, राजपरासाद होता है, लेकिन चूँकि लोग जीवन का बड़ा गहरा प्रवाव उनके उपर है, इसलिए गाउं की जो दशा है, वहां के जो घर है, वहां के जो रहन सहन है, वो अनाया से चित्रित हो जाता है, तो ऐसी बिभिन प्रकार की लोग कलाएं, राम लीला के जो अधिकाधिक प्रचलन उस यूग में हुआ, ब्रजमे रास लीला के जो अधिकाधिक प्रचलन हुआ, जो रसिया गाए गए गए, और बिविर प्रकार की लोग गाता हैं जो चलीं वो सच्वोचो जनजन के काव्य होने का प्रमान प्रस्थूत करती हैं इसी तरह से आप यह अनुभव करेंगे एक विशेस महत्वपुन प्रवित्ति है कि यह काव्य प्रबोधन का काव्य है कविता का प्रियोज़न केवल मनुरंजन ही नहीं होता है बल्कि शिवे तरक शते जिसको कहा गया है जन कल्यान जिसे जन ही थो सही अर्थों में साहित की परिभाशा ही वो है हितेन सहितमत से भावा साहित्यम जो सब का हीत करे गुस्वामी जी के शब्दों में सुरसरी के समान जो सब काहित करता हुआ चले इस युग में प्रबोध परक्का भी बहुत लिखे गए संस्कृत का एक गन्थरहा प्रबोध चंद्रोदे प्राया हर कभी ने उसका अनुबाद किया है और एक तरह का अनुश्वजन किया है उसी से प्रबित होकर तरह तरह के प्रबोध जिसको सभा विलास कहा गया है यहीं सभा में रहते हुए में किस प्रकार के व्यवार करना चाहिए ग्रहस्त जीवन में किस प्रकार का और विभिन प्रकार के जो ग्यान हो सकते हैं व्योहरी ग्यान जैसे वीर पूजा की भावना वीर पूरुश का ताथ पर है जिसको अंग्रेजी में हेरो वर्शिप कहते हैं जो पूज पूरुश हैं उनका प्रशस्ति भाव कैसे मन में रखा जाए तमाम रित्मों का ग्यान खासतोर से शटरिदु क जो वर्णन किया है उसमें रित्मों का ग्यान दिया है और दैनिक कामकाज की चीज़ें इस युग में करशिसे सम्मंदित बहुत सारे कावे लिखे गए कब कौन सी फसल बहुनी चाहिए किस प्रकार का बीज होना चाहिए कितनी बार सिचाई होनी चाहिए इस प्रकार के भी लुकोप यूगी कावे बहुत रचे गए ऐसे ही दर्शन चिंतन इस युग में अपनी पराकास्था पर दिखाई देता है गोस्वामी तुलसिदास ने जो तत्व चिंतन किया है सूर दास ने भी विसिस्टा दुएत वाद दर्शन का जो प्रतिवादन किया है केशव दा जो वेदान्त के सिद्धान्त हैं इसके साथ जो वेशनोमत के सिद्धान्त हैं जो शैव उपासना के सिद्धान्त हैं दिविन प्रकायर के संप्रदाय और संप्रदायों से जुड़े हुए जो सिद्धान्त हैं वे कावियात्मक रूप धारण करके इस युग में इस भरत सके और उसो साइधामतिक दर्शन को अपना जीवन दर्शन बना सके. यह काव़ एक महत्रपून प्रवित्ति है, इसके नीटि परक काव़ है. नीटि का ताथफर है किस प्रकार किस दिशा में चलें, जो नयन करें, जो मार्ग निर्देश करें, ऐसी खास प्रकार की नीती रचना इस प्रकार की सुप्तियां इस प्रकार के उधरण इस कावे में प्राप्त होते हैं हर कभी कहीं ने कहीं सिद्धान तक अथन करता है चाहे आप कवीर के दोहों में उनकी साखियों में देखें जगे जगे पंक्ति-पंक्ति में नीत है, उपदेश है, प्रबोध है, चाहे तुलसी के रामचरीज मानस को देखें, एक-एक पंक्ति सूत्ती बन गई है, जीवन में खासतोर से जब कोई विशम समस्या आती है, लोग उसी के इस परण करते हैं, होई है वहाई जो रामरचे कारे में नहीं, इस प्रकार की नीतियां या नीति का थन पूरे कावे में भरे हुए हैं, और आप यह पाएंगे कि लोग जीवन की जो उक्तियां हैं, जिनको लोक उक्ति कहते हैं, उसी के दूसरा रूप जिसको मुहावरे कहते हैं, इसको अवधी में मसला कहा जाता है, ज है और उसी के साथ साथ नीद कथन भी हो गया है तो ये मसला नामा और उसके साथ साथ नीद परगवाक्य जो तुलसी की तुलसी सत्साही में प्राप्त होते हैं और सरवाथिक उनका नुसरन करके कोई भी विशम से विशम समस्या के सवाधान कर सकता है एक प्रवित्ती आप यह पाएंगे कि इस काव्य ने जनपदी भाषाओं को बहुत मातो दिया जो हिंदी की बोलियां हैं तब खड़ी बोली का तो पुरा विकास हो नहीं पाया था अमीर खुसरों ने इस फुट रूप से खड़ी बोड़ी कुछ रचनाई की थी लेकिन कविता के छेतर में ज़्यादा प्रचवन था ब्रज का अवधी का कुछ-कुछ बुदेल खंडी का मैथली का राजस्थानी का और अवधी की रचनाई हैं और उसी तरह से भोजबुरी या डिंगल भाशा राजस्थान में जो इस्थानी बोली में जो रचनाई की गई उसमें डिंगल की शब्दा वली जादा है को जिसको विद्यापदि ने देश लुए ना कहा था उन देशी भाशाओं को इस कावि ने बहुत महातो दिया एक महत्मफुन प्रवित्थी जिसकी और मैं संकेत करना चाहूंगा और पूरी प्रासमिकता के साथ उसको रखना चाहूंगा वो है इस काविए ने एक समेकित भारती ये साहित्य की प्रान प्रतिष्ठा की है, समेकित जिसको अंगरीजे में इंट्रिगेटिड नेशनल कल्चर कहते, कुल मिलाकर एक भारती अवधारना प्रस्तुत की, पहली पहली बार ये कावे राष्ट्र इस्तर पर रचा गया है, भक्ति का सिद्धान अकेले हिंदी में ही नहीं रहा है, मराठी में ग्यानेश्वर, एगनाथ, तुकाराम, राम देओ, नाम देओ, राम दास, सब भक्ति के कावी रहें, चाहे एगनाथ के अभंग देखें, और चाहे ग्यानेश्वर के पद देखें, इन्होंने हिंदी रचनाएं भी की हैं, ये सब के सब मुर्लूप से मराठी का भी रहें, लेकिन हिंदी की रचनाएं समानामतर रूप से करते रहें, ऐसे ही गुजरात में आखा की रचनाएं देखिए, इनरसी मेहता की रचनाएं देखिए, वैशनों जनतों तेहने कहिए, जे पीर पराई जाने रे, बापो के जो प्रिभजन रहा है, अब ये गुजराती में भी है, ये हिंदी में भी है, दरसल पुरानी हिंदी और मैثली के कभी कहे जा रहे हैं, जिब से मैثली भाशा का स्वसंत्र अस्तित्त हो गया है, अन्य था वे मूल रूप से हिंदी के कभी रहे, बंगाल में चंडिदास, चैतन्य महाप्रभू और गुर्बिन दास ये सब मूल रूप से बर्जभाशा जुडे रहे हैं, असम में इसी तरह शंकरदेव अवतरे जिन्होंने अंकिया नाट लिखा है और वहां बावल गीतों की बहुत सारी रचनाएं हुई हैं ये बावल गीत भी मुलूप से ब्रजभाशा में हैं तो कहने के ताथ पर है कि ये समिया में, बंगला में, मराथी में, पंजाबी में, गुजरा भाशा तक से मीद नहीं है बलकि इसमें समेकित, भारती संस्क्रित का सुर है एक विशिष्टा ये पाएंगे कि ये हकावे संगीत के साहरे चला है आज कविता से संगीत गायब हो गया है चंद लिप्त हो गया है कविता गद्यात्मक हो गई है परिणाम सुरूप उसकी घर घर में गूंज रहे हैं तुलसिदास के चंद चाहे वो घीतावली के पद हो और चाहे वो कवितावली के कवित हो सवया हो या रामचरीद मानस के चौपाईयां उसके दोहे उसके सोर्टे नजायने कितनी राग रागनियों में इनको लोगों ने ढाल लिया है और ढालन हुआ है उसके बाद हो पद दिया गया है कबीर गंधावली में कबीर के पदों के उपर उपर स्पस्ट रूप से उलिख किया गया है कि यह ब्याहलो गीत है यह मलहार गीत है यह सारंग है तो ऐसे बिभिन प्रकार की संगीत की जो धुने हैं जो इनकी ताल उनकी ले उनकी ज उनका उलिह करते हुए चलते हैं और संगीत को विशेश महत्व देते हैं तो संगीत और साहित जब धूनों एकी करत हो जाते हैं तो उससे उसकी संप्रिशुनियता कई गुना ज़्यादा बढ़ जाती है ये है इस कावे की बहुत बड़ी उपलब्दी है हिंदी भक्तिकावे के लक्षणों में एक महत्पून लक्षण है इनका अस्तित्व संगर्श मैं सबस्ता हूं सबसे बड़ी उपलब्दी यही है कि इन कवियों ने प्रत्यक शुरूप से राजनीत नहीं की पर परोग शुरूप से भारती संस्कृत को हिंदु धर्म को और अपनी अस्मिता को बचाने का अभियान चलाया यह तब तक उद्विग नहीं नहीं हुए जब तक सत्ता अपना काम करती रही लेकिन जब मंदिर गिरा जाने लगे और इनकी उपासना पद्धत में ब्यवधान आने लगे तो इन्होंने अपनी संस्कृत की रक्षा के ही है और विशेसूप से असुरों के विनाश का संदेश दिया गया गया गोस्वामी जी के रामचरित मानस में प्रश्ट प्रश्ट पर धनोधारी राम दिखाई देते हैं बारंबार उसंदेश देते हैं कि इन से डरने की कोई आवशक्ता नहीं है तुलसिदा से रखवीर बाहुबल तुलसिदा से काहुन डरे मैं रखवीर के बाहुबल पर साहरा उनका आश्रे लिये हुए हूँ इसलिए कहीं किसी तरह की भैकिया वशक्ता ने और एक जगे तो कहते हैं कि देखो तुम अपना अपना विश्वास भाव अपना आस्था का भाव बनाए रखो य जाएंगे जैसे लंका के राक्षस नस्ठ हुए थे धन उधारी राम जब इतने प्रबल प्रतापी या तुधान रामड का बढ़ कर सकते हैं तो ये राक्षस ये आज के काल परों की नरों जरी जाएं दिवारी के दीप कमाएं जैसे दिवारी की दीप में बहुत सारे संस्कृत की स्थापना की एक विशेस प्रकार की तीर संस्कृत की स्थापना की इसलिए आयोध्या में मतुरा में काशी में हरिद्वार में नैमिशारने में यहां पर ये भक्तिकाबे प्रचलित हुआ और अस्तित्व संघर्स का संदेश दिया जिससे इनकी अपनी अस्मि जीवन मूँ ले रहा है उस समय के सीमा रही है लेकिन उसके साथ साथ आप कुछ कभियों में पाएंगे जैसे सूर की गोपियों में आप देखें वे जितनी सोतंत्र हैं क्रश्न के प्रेम में जिस तरह पगी हुई हैं आधी रात में क्रश्न की मुर्गली बजती है तो वे अ पूरे राज राजन वर्ग और उसके प्रतिबंध को तोड़ करके जिस नारी स्वातंतर का आदरश परस्तूत करती हैं मेरा ख्याल है कि आधुनी की युग में भी उतनी इस्त्री सोतंता प्राप्त नहीं है एक उपलब्दी महातुपूर्ण उपलब्दी है कि यह कावे क प्रशक संस्कृत का कावे है इसमें किसानों को विशेश रूप से महातुदिया गया है जो रूपक बनाए गये हैं वो प्राया खेती के रूपक हैं जब कबीर भक्ति का संदेश देते हैं उनका बड़ा प्रसिद्व का भी है पंक्ति है कावे है कि संतों खेती करो हरिनाम की जिसे खेती की जाती है जुताई होती है जवाई होती है उसी तरह से जमीन को जोतो साधना की भूमी को सुद्रट करो और उसमें राम रसायन डालो राम का वीज डालो तब जाकर ये खेती पुछपित-पंपालsent होगी जाएसी तो मुलूप से किसान कभी रहें उनकी कई करदियां है मुराई नामा या महरा नामा वो मुलूप किसानों से ही जुड़े हुए हैं उसी तरह से सोर के काभ में और समझ अश्टचापी कभियों के काभ में इस कृषक संस्क्रित को विशेश सूप से बढ़ावा दिया गया है और इसमें संतत्त्त का संदेश दिया गया है संतत्त्त माने साधगी इकून जीवन साथ्विक उस दिन भकत नहीं रह जाओगे उस दिन मनुश्य भी नहीं रह जाओगे जब खाएगा चूपड़ी बहुत करेगा पाप चूपड़ी खाने से वह ऐसा ही विचार बन जाता है और विक्ति अंचाहे अंजाने पाप कर्म करने लगता है और दूसरे चूपड़ी खाने के लिए वो इस प्रकार के को कर्म करता है। इसलिए सात्विक जीवन, कुल मिला कर साधा जीवन, कुल मिला कर निरांकार, निराडंबर जीवन, उसका संदिश देते हुए चलते हैं। और आप ये पाएंगे इस कावि में एक विशेश प्रकार की वहिष्विक चेतना है यह किसी छेतर से जुड़ा हुआ नहीं है वैश्युक चेतना है भूमंडली करण का नारा तो अभी लगा है लेकिन आज से लगभग 600 वर्ष पूर्व इनकभियों ने जो लिखा उसमें भावभीर और भावभीर का तात्पर संसार के समस्त निवासियों की जो है डाक्टर ग्रियरसन जब हिंदी भाषा से जुड़े और जब उन्होंने तुलसिदास का अध्यन किया तो उन्हें लगा कि कोटिका कवितों भी शुसाहिते में उन्हें कहीं नहीं दिखाई दिया जिस कांफरेंस में वो पहली पहली बार हिंदी कविता पर व्याख्यान देने के लिए गए उसमें उनका पहला वाकी यही था कि यहीं नहीं योरप के तमाम देशों में भी इस इस्तर का कोई कवी आद तक मुझे नहीं दिखाई पड़ा है जिसको इतनी ज्यादा प्रतिश्था पराप्त हुई हो और जिसने जीवन के इतने विराट सुरूप का चित्रन किया हो रूस के एक बहुत बड़े विचार को वारा निखो रामचरीद मानस को पढ़ते पढ़ते वे इतने अभी भूत हुए कि उन्होंने कहा कि जिसको प्रगत शील्द साहिते कहते हैं और जिसको जन्पदी संस्कृत कहते हैं उसका अदभुत उदार रामचरी किया ऐसे ही फादर कामिल गुलके जो इस देश में आये तो थे इसाई धरम का प्रचार करने के लिए लेकिन रामचरीद मानस पढ़ते हुए और रामकथा पर कार्य करते हुए उए इतने अभी भूत हुए कि आजन मौसी में रचे बसे रहे यही भारत में रह गए और जि व्यापत नहीं है बलकि अंतराश्ट इस तर पर पहुँचा है और इसी के साथ साथ हो इस कावे ने अपना जो कावे शास्त्र बनाया है अपना कावे शास्त्र जिसमें कावे के हेत कावे का प्रियोजन कावे के भिन भिन रूप कावे का सुरूप और कावे की रचना प्र जर्म लेती है, वे कहते हैं कि कविता केवल अध्या, अध्ययन द्वारा या चिंतन मन द्वारा ही नहीं होती है, यह एक विशेस प्रकार की प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया में सबसे पहले अध्ययन और चिंतन की अवशक्ता होती है, उसके साथ साथ दैवी अनुकंपा भी, यानि प्रतिभा, शास्तर ग्यान और दैवी अनुकंपा इन तीनों के जब योग हो जाता है तब उसके माध्हिम से कविता के जन्म होता है और तब उसके कविता सरहदे द्वारा, सरहदे सामाजिकों द्वारा यानि आम पाठक द्वारा समाधृत होती है तो अपने नए च्छंद जो इन्होंने बनाए हैं, नए नए रसों की जो आवतारणा इन्होंने की हैं, नए नए कविरूप जो इन्होंने बनाए हैं, भाषा के जो नया संसकार किया है, नया जो शिल्प दिया है, उससे एक नया कविशाहत्र, हिंदी का अपना कविशाहत् तो इस तरहे आप पाएंगे कि इस काव्य की अपनी कुछो विशेष्थाएं हैं इसकी कुछो निजी प्रवितिया हैं इसके कुछो अपनी स्वतंत्रो अभी लक्षण हैं और यही भक्ति काव्य की सबसे महात्वणु उपलब्धियां हैं इस पर में यहारव यहारव